लेकिन लगातार जो घटनाएं हो रही हैं, इनसे यह नहीं कहा जा सकता है कि शराबबंदी पूर्णतः सफल है। शराबबंदी का प्रयास निश्चित रूप से एक अच्छा प्रयास है, लेकिन यह परवान नहीं चढ़ रहा है तो सिस्टम में कहीं ना कहीं कोई ना कोई छेद है, वो छेद को बंद करना चाहिए। ऐसा विकल्प तलाश करना चाहिए कि जिस विकल्प को लाने के बाद ऐसी घटनाएं ना हो। इन घटनाओं पर हम कैसे काबू पाएं। आज तो पुलिस की स्थिति ये हो गई है कि ये बात तय है कि पहले संगठित अपराध हुआ करते थे, नरसंहार होता था बंद हो गया, डकैती होती थी बंद हो गया, अपहरण होते थे बंद हो गया, लेकिन बाकी तो घटनाएं हो रही हैं। शराब के कारण पुलिस को किसी दूसरे घटना में समय ही नहीं मिलता है कि पुलिस जाकर के उनमें अपना दिमाग लगाए। तो अगर शराबबंदी हंड्रेड परसेंट करनी है, बिहार को लीकर फ्री करना है, तो इसके लिए अलग से पुलिस की भी व्यवस्था होनी चाहिए।
नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप। मेरा नाम Udipt Aryan है। जहरीली शराबों से जो बिहार में मौत हो रही है उस पर हम चर्चा करेंगे और चर्चा में हमारे साथ जो शख्स हैं वो भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष हैं, पूर्व विधायक रहे हैं गोपालगंज के बैकुंठपुर विधानसभा सीट से, Mithilesh Tiwari इनका नाम है। प्रखर वक्ता हैं भाजपा की तरफ से। हम सर एक आपसे चर्चा करना चाहेंगे, इसको इंटरव्यू के फॉर्मेट में मत लीजिएगा। एक आम बिहारी होने के नाते, एक बिहार के नेता होने के नाते, पिछले पांच सालों में आपको लग रहा है कि जमीन पर शराबबंदी सफल है बिहार में?
देखिए, शराबबंदी का प्रयास बहुत अच्छा है और बिहार की सरकार और माननीय मुख्यमंत्री जी की मंशा थी कि शराबबंदी हंड्रेड परसेंट कंट्रोल हो जाए, लेकिन लगातार जो घटनाएं हो रही हैं, इनसे यह नहीं कहा जा सकता है कि शराबबंदी पूर्णतः सफल है।
जी। हम्म। जी।
प्रयास सफल है, लेकिन उसके रिजल्ट जो हैं वो हंड्रेड परसेंट सफल नहीं है और इसीलिए इसकी समीक्षा की आवश्यकता है।
जी। हम्म। अच्छा, एक सबसे बड़ा जो सवाल उठता है सर कि मान लीजिए आपका जिला गोपालगंज हुआ, चंपारण हुआ, गया हुआ, जो झारखंड से बॉर्डर शेयर करता है, आप लोग उत्तर प्रदेश से बॉर्डर शेयर करते हैं, चंपारण नेपाल से बॉर्डर शेयर करता है, औरंगाबाद झारखंड से शेयर करता है, लेकिन पटना जो है यहाँ पहुँचने में किसी भी आप एरिया से घुसिएगा बिहार में तो 100 से 150 किलोमीटर का यात्रा तय करना होता है और इसके बीच भी शराब जो है वो अन्य राज्यों से पटना पहुंच रहा है। कितना चेकिंग में डिफॉल्ट है, किसकी मिली भगत है, ये तो सवाल बार बार उठ रहा है इसके ऊपर।
देखिए, सवाल उठना लाजिमी है। ये बात तय है कि जब ऑफिशियली बिहार में शराब नहीं बनाया जा रहा है, जितनी शराब की फैक्ट्रियां थी वो बंद हो गई, कई फैक्ट्रियों में इथेनॉल बनने लगा, तो ये तो तय है कि सरकार के रिकॉर्ड में कहीं शराब नहीं बन रहा है, लेकिन फिर भी शराब गाहे बिगाहे मिल रहा है, तो निश्चित रूप से कहीं बाहर से आ रहा है, चाहे वो झारखंड से आ रहा हो या यूपी से आ रहा हो या नेपाल से आ रहा हो, कहीं से तो आ रहा है।
हम्म। जी।
और आ रहा है तो कोई हवाई जहाज से तो आ नहीं रहा है, हवाई जहाज़ से लाया भी नहीं जा सकता है।
जी।
तो ये कहीं ना कहीं से बॉर्डर क्रॉस करके लाया जा रहा है, तस्करों के द्वारा लाया जा रहा है और निश्चित रूप से इसमें कोई बड़ा गैंग, बड़े तस्कर इसमें शामिल हैं और कहीं ना कहीं उन लोगों के द्वारा सुरक्षा बलों को भी मैनेज किया गया है ताकि यह धंधा फल फूल सके और ये बिहार में चिंता का विषय है।
जी। अच्छा, पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी एक बयान दिए थे। उनका बयान था कि अगर मुख्यमंत्री का जो आवास है बिहार में, उसके एक स्क्वायर किलोमीटर के अंदर में अगर रात के 11 बजे के बाद जांच हो जाए ब्रेथ इनहेलर से कि किसने किसने शराब पिया है, जो तमाम अधिकारी रहते हैं, नेता मंत्री रहते हैं, तो बिहार का सारा शराबबंदी का जो सच्चाई है वहीं छिपा हुआ है।
देखिए, वो अब जीतन राम मांझी जी स्वयं मुख्यमंत्री रहे हैं, आज बिहार की सरकार में भी वो शामिल हैं और उन्होंने अगर यह कहा होगा तो निश्चित रूप से अपने अनुभव उन्होंने शेयर किए होंगे।
जी। जी।
तो अब उन्होंने किस आधार पर अपने अनुभव शेयर किए हैं ये तो वही बताएंगे, लेकिन मेरा मानना थोड़ा अलग है और मेरा मानना ये अलग है कि शराबबंदी का प्रयास निश्चित रूप से एक अच्छा प्रयास है, लेकिन यह परवान नहीं चढ़ रहा है तो सिस्टम में कहीं ना कहीं कोई ना कोई छेद है, वो छेद को बंद करना चाहिए।
जी।
और अगर जीतन राम मांझी जी मुख्यमंत्री थे तो उनको ये भी बताना चाहिए तो उन्होंने क्या प्रयास किया। अगर उनको लगा कि यह यह सही कदम नहीं था तो जिस सरकार ने यह फैसला लिया था उस सरकार के कैबिनेट के वो सदस्य थे और उसके बाद वो स्वयं मुख्यमंत्री बने थे, तो उनको इसके लिए कोई सार्थक पहल करनी चाहिए थी।
हम्म। जी।
देखिए, कोई विषय बता देने से काम नहीं चलेगा, इसका फॉर्मेट क्या होना चाहिए, ये किस रूप में आगे बढ़ाया जाना चाहिए ताकि समाज को भी और सरकार को भी इससे शक्ति मिले।
जी।
और निश्चित रूप से शराबबंदी ही नहीं, कोई भी नशा एक सभ्य समाज के लिए खराब है और हर स्थिति में नशा बंद होना चाहिए, ये मेरा व्यक्तिगत मानना है।
जी। अच्छा, संजय जायसवाल जो अध्यक्ष हैं, बिहार अध्यक्ष हैं भाजपा के, उनका कहना है कि जहां पर ज़्यादा कड़ाई हुआ है, ज़्यादा प्रशासन अलर्ट हुआ है, वहीं पर जहरीली शराब का मामला मिला है। इसके साथ ही साथ एक और सवाल, जब आप फॉर्मेट की बात कर रहे हैं मिथिलेश जी, तो गुजरात मॉडल की भी चर्चा अब शुरू हो गई है कि गुजरात में हेल्थ चेकअप होता है, शरीर जिस अनुसार है उसके अनुसार सप्ताह का, महीना का लाइसेंस मिल जाता है और उतना ही कोटा है जो किसी व्यक्ति को मिल सकता है। क्या कहना है इस पर?
देखिए, ये बात सही है कि जब किसी राज्य में कोई फॉर्मूला हिट होता है तो निश्चित रूप से उसका दूसरा राज्य उसकी कॉपी करता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बिहार को गुजरात की कॉपी करनी चाहिए या यूपी की कॉपी करनी चाहिए या पंजाब का कॉपी करना चाहिए, लेकिन बिहार के लिए बेहतर क्या हो सकता है। ये बिहार जो है ये लोकतंत्र की धरती रही है, यह बिहार राजेंद्र बाबू का बिहार रहा है, यह बिहार गौतम बुद्ध का बिहार, चाणक्य चंद्रगुप्त का बिहार है।
जी। जी।
तो इसके लेकर के हम लोग चिंतित हैं कि हो सकता है कि उससे भी बेहतर कोई विकल्प हमारे सामने आ जाए और ऐसा विकल्प तलाश करना चाहिए कि जिस विकल्प को लाने के बाद ऐसी घटनाएं ना हो इन घटनाओं पर हम कैसे काबू पाएं। आज तो पुलिस की स्थिति ये हो गई है कि ये बात तय है कि पहले संगठित अपराध हुआ करते थे, नरसंहार होता था बंद हो गया, डकैती होती थी बंद हो गया, अपहरण होते थे बंद हो गया, लेकिन बाकी तो घटनाएं हो रही हैं।
जी। जी।
लेकिन शराब के कारण पुलिस को किसी दूसरे घटना में समय ही नहीं मिलता है कि पुलिस जाकर के उनमें अपना दिमाग लगाए।
जी।
तो ज़मीन का झगड़ा होगा तो पुलिस को के पास लोग जाएंगे, और कोई घटनाएं होंगी तो पुलिस के पास जाएंगे, और शराब के मामले में भी पुलिस के पास जाएंगे। तो एक ही पुलिस के ऊपर इतना सारा बोझ, ये भी उचित नहीं है। तो अगर शराबबंदी हंड्रेड परसेंट करनी है, बिहार को लीकर फ्री करना है, तो इसके लिए अलग से पुलिस की भी व्यवस्था होनी चाहिए। इसके लिए जो आपका उत्पाद विभाग है उसके कुछ ऐसे लोगों की भर्ती होनी चाहिए, उनको इस काम में लगाना चाहिए और पुलिस को बिल्कुल अलग कर देना चाहिए मेरे हिसाब से।
जी। जी।
अब नहीं तो यह पुलिस जब जाती है शराब को पकड़ने तो पता चलता है कि कोई दूसरी घटना हो गई। तो मुझे लगता है कि इन सब चीज़ों की का संज्ञान माननीय मुख्यमंत्री जी को है और उन्होंने कहा है कि इसकी समीक्षा होगी। तो मुझे भी विश्वास है कि उनके समीक्षा के बाद कोई बेहतर विकल्प जरूर सामने आएगा।
जी। और अंतिम सवाल यही रहेगा कि आज आपका भी नाम जोड़ दिया गया, आप ही के विधानसभा से जो मौजूदा विधायक हैं प्रेमशंकर यादव, राजद नेता हैं, विधायक हैं, उन्होंने कोई संजय पांडे नाम का व्यक्ति है, आ, उसके ऊपर उन्नीस केस हैं, शराब तस्करी करता है, और बहुत तरह का मामला है जिसमें आप उनके संरक्षक बताए जा रहे हैं, संजय पांडे के।
असल में मैंने एक दो दिन पहले बयान दिया था और मैंने बयान दिया था कि जो घटनाएं हुई हैं और जिन लोगों के ऊपर ऊपर एफ I R हुए हैं या जहाँ पर भट्टी पकड़ी गई है गोपालगंज में, और जिन लोगों के नाम सामने आए हैं वो सभी लोग राष्ट्रीय जनता दल के समर्थक हैं।
जी। जी। जी।
तो चूंकि वो राजद के विधायक हैं तो उन्होंने भी एक छुड़छुड़ी छोड़ दिया है, मैं इसको छुड़छुड़ी कह रहा हूँ, और मुझे बड़ा अच्छा लगा है उनका ये बयान आया है, और मैं उनको चुनौती देता हूँ कि वो आज विधायक हैं, मैं तो पूर्व विधायक हूँ, जरा इसको साबित करके बताएं ना।
हम्म।
और अगर संजय पांडे जैसे लोगों का नाम होगा, अगर कोई हमसे संबंधित होगा, तो मैं जा करके और उसको पकड़ करके पुलिस के हवाले करूंगा, मैं वैसा व्यक्ति हूं।
जी।
लेकिन अपना पाप छुपाने के लिए हमारे ऊपर उंगली मत न उठाएं।
जी।
इसलिए कि अगर एक उंगली हमारे ऊपर उठे उठेगी उनकी, तो चार उंगली उनके तरफ इशारा कर रही है, इसका भी ध्यान रखें वो।
जी।
और लोग जानते हैं कि Mithilesh Tiwari कौन है, और लोग उसको भी जानते हैं जो आज बैकुंठपुर का विधायक है, जो विधायक बनने के पहले कोतवाली थाना में पकड़े गए पकड़े गए थे शराब पीने के आरोप में, जेल गए थे, तो उनको तो इसकी महारत हासिल है, इस मामले के तो विशेषज्ञ हैं, और हम पर उंगली उठा रहे हैं।
जी। जी।
तो मुझे मेरा सलाह होगा उनको कि आज वो पावर में हैं, जाएं, एफआईआर कराएं, जांच कराएं, और अगर हमारे ऊपर कोई भी प्रकार का मामला अगर यह सिद्ध हो जाएगा तो मैं केवल जेल ही नहीं जाऊंगा, मैं राजनीति छोड़ दूंगा। मैं वैसा व्यक्ति हूं, मैं शुचिता के लिए राजनीति में हूं, चरित्र निर्माण के लिए हूं, समाज को रास्ता दिखाने के लिए हूं। मैं कोई ये लंद फंद करने के लिए राजनीति में नहीं आया हूं। और मेरा इकतीस साल का राजनीतिक कैरियर है। मेरे पिताजी कोई एमएलए नहीं थे कि मैं उनके उनके नाम के सहारे विधानसभा पहुंच गया। तो इसलिए मेरा आपके माध्यम से उनको सीधा संदेश है कि अगर आप ये बयान क्यों दे रहे हैं टीवी पर, जाइए और जा कर के एसपी के पास बैठिए और थाना में जाके एफआईआर कराइए मेरे नाम की और जांच कराइए। मैं हर प्रकार के जांच को फेस करने के लिए मैं तैयार हूं, लेकिन ये झूठ मत बोलिए। ये सब झूठ का जवाब आपको ऐसा मिलेगा कि आप कभी सोच नहीं सकते हैं।
जी। तो ये Mithilesh Tiwari हैं। खैर, इनका विधानसभा का ये मामला है जहां मौजूदा विधायक प्रेम शंकर यादव ने इन पर यह आरोप लगाया है और ये ये भी चैलेंज कर रहे हैं खुला कि जो जांच करवाना है करवा लीजिए। लेकिन उससे बड़ा सवाल बिहार और बिहारियों से संबंधित है कि जहरीली शराब से पिछले एक सप्ताह के अंदर दो दर्जन से अधिक लोगों की मौत हो गई। गोपालगंज हो, बेतिया हो, सिवान हो, सब सभी जगह से ये बुरी खबर इस पर्व के समय हमारे सामने आ रही है। क्या गुजरात मॉडल को बिहार में लगाना चाहिए? क्या मौजूदा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इसकी समीक्षा करेंगे? ये तमाम सवाल हैं जो बिहार की जनता तलाश रही है इसकी जवाब। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप बने रहिए The India Top के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।